हलो फ्रेंड्स आज हम फिर लेकर आए हैं आपके लिए बहुत अच्छी कविता कविता का श्री श्रक है माया और कवी है श्री यूएस गड़ पाइले आईए सुनते हैं कविता माया ना कहो तुम ना कहे हम क्यों कहें जमाने से जब पास बेटे हैं हैं देखें यहां माया का दो अर्थ है एक तो माया वह होती है जिसमें की धनसंपत्ति के बारे में सोचा जाता हूँ एक माया वो होती है जिसमें की प्रेम और स्नेह की भाषा होती है तो आप समझेगा कि इसमें किस बारे में बोला गया है ना कहो तुम ना कहे हम क्यों कहे जमाने से जब पास बठे हैं हम तरफदारी किसकी करें कहने की जरूरत नहीं हम सफर है पर आसपास कोई नहीं हसी कहां रख दिये क्या गिर्वी कर गएं मूल प्याज जब सब अदा कर दिये मोहमाया नहीं छूट रही अपने हो रहे पर आए अपसीर पिटने से क्या कारवा तो निकल गया फिर भी समझ रहे है करीब अपने गूत रहे स्वयम को ब्रह्म के मकड़ जाल में घड़ा भरा है जलका प्यास कुछ बुश्टी नहीं कोई तो पिलाए आसी छूटती नहीं जो कर दिया अच्छा कर दिया नाम जरा नहीं उसका भुलावे में रख दिया जाने अंजाने बुरा हुआ माथे पड़ गया कोसने को सब के बहाना मिल गया जिंदगी बीट गई क्या कुछ कम है मैनेजबेंट के कोर्स से रत्ती भर कम है हर कोई पिलाते नुष्का तरह तरह का आपके अपने अनुभव के अनुष्कों से कुछ कम है क्या अपनी जिम्मेवारी नहीं निभाई कहने भर दूसरों के लिए ही रखवाई कैसे ये मकारी मतलो लाचारी भूलने में ही है भलाई कब तक खिलाते रहोगे मलाई अब अपनी तरब देखो सुधलो खुद की बात अप अपनी करो जीओ खुद की जिंदगी करदो तर मन दिल को बाटो अब खुशी जियो मस्त मौला बंगर लाओ मुखपर हसी शुबदी नाया खुशिया लाया मुबारक हो मिलकर हम सब मनाए ये दिन हसी खुशी अच्छी कविता सुनने के लिए देख दे रही हमारा चनल और अब तक आपने हमारा चनल अगर सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सबस्क्राइब कर लीजए हम ऐसी अच्छी कविता लेकर आते है अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई कविता के साथ तब तक आप स्वस्त रहिए मस्त रहिए नमस्कार